सबसे पहले दोस्तों मैं आपको इसका मॉडल नमबर बता देता हूं दोस्तों यह डूल टावर स्पीकर है अगर आपको यह वाली टावर स्पीकर को पचेस करना होगा तो डेफिनेटल आप PC मीडिया से पचेस कर सकते हैं मैं डिस्क्रिप्चन में PC मीडिया का कॉन्टैक्ट नमर दे दूँगा दोस्तों अगर आपको फिलिप्स का कोई और मॉडल भी पचेस करना होगा तो PC मीडिया में आपको फिलिप्स के सारे मॉडल मिल जाएंगे तो अगर आपको Philips का कोई साभी model purchase करना है तो definitely आप PC Media से purchase कर सकते हैं तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया है यार हमारा भी first time है हम किसी Philips के टावर speaker की unboxing video लेकर आ रहे हैं सर हमें भी काफी जादा excitement हो रही है कि यार इस model की sound quality हमें कैसी मिलेगी तो आप वीडियो को पूरे end तक देखेगा हमें भी काफी जादा मिलब जानना है कि यार इस model पर किता बड़िया sound हमें मिलता है क्योंकि दोस्तों हमने अभी तक Philips के टावर speaker को test नहीं करा है दोस्तों यार अगर आप हमें first time देख रहोंगे और आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं करा होगा तो यार जल्दी से हमारे चैनल को subscribe करेगा साथ में बेल आइगन को प्रेस करेगा ताकि नएने वीडियो के notification आपको मिल सके अगर आपको इस model के sound को और detail में जानना होगा तो जरूर से आप हम Instagram पर follow करिए मैं description में Instagram की ID का link दे दूँगा सो हर वक्त जादा ना कवात हुए अपनी वीडियो को start कर लेते हैं तो देखिए दोस्तों ये है हमारा Philips SPA 9080B dual tower speaker का box और देख लिजे दोस्तों box पर USB, FM radio, karaoke के बारे में mention कर रहा हमें मिल जाता है साथ में दोस्तों हमें Bluetooth के बारे में mention कर रहा मिलता है और tower speaker का पूरा design भी हमें box पर बना हुआ मिल जाता है सो फटा-फट से पहले box को open कर लेते हैं फिर हर एक चीच को आपको detail पर बताते हैं तो दिखे दोस्तों box हमारा open हो गया है और box के अंदर हमें एक चोटा box और मिल जाता है फटा-फट से दोस्तों इसे open कर लेते हैं देख लेते हैं कि यार इसके अंदर हमें क्या-क्या समान मिलता है तो दिखे दोस्तो इस पर हमें RCA to RCA गेबल मिल जाती है दोस्तो रिमोट कंट्रोल भी हमें बॉक्स के अंदर मिल जाता है सो यार ये चीच अची लगी कि यार हम अपने टावर स्पीकर को देख लीजेए तो यार ये चीच अची लगी कि यार हमें वाइलेस माइक Days के अंदर ही मिल जाता है देख लिजिए Philips की branding भी हमें माइक पर मिल जाती है दोस्ता हैं मेरे हिसाब से माइक की भी quality अच्छी होने चीए साथ में हमें देख लिजिए Power or Amp करने के लिए switch भी इस पर मिल जाता है दोस्तो हमें user manual भी मिल जाती है product के related सारी information हमें user manual पर मिल जाएगी चले दोस्तों अब अपने थर्मा कॉल को हटाते हैं एंड आपको टावर स्पीकर्स को अन्राप करके बॉक्स से बाहर निकाल के पूरे डिटेल पे दिखाते हैं तो देख लीजिए दोस्तों टावर स्पीकर्स को हमने अन्राप कर दिया है एंड या डिजाइन इनका काफी बढ़िया हमें मिल जाता है दोस्तों चले अब मैं आपको टावर स्पीकर्स को पूरे डिटेल में दिखा देता हूँ चले दोस्तो हम आपको सबसे पहले main unit को detail पे दिखा देते हैं तो दोस्तो देख लीजिए हमें top side पर एक streagle लगा हुआ मिल जाता है इस पर देख लीजिए USB, FM radio, carry okay, 9000 watts, PMPO, Bluetooth, free wireless mic के बारे में mention करा हुआ हमें मिल जाता है और दोस्तो इसका total power output है 80 watts RMS का चले अब मैं आपको front side को detail पे दिखाता हूँ, देख लीजिए हमें Philips की branding मिल जाती है LED display भी हमें मिलता है और हमें buttons मिल जाते हैं जैसे की play pause, previous, next, power on, off, volume, increase, decrease and USB port इस सारे buttons and port हमें front side पर मिल जाते हैं दोस्तो हमें 4 inch का speaker लगा हुआ मिल जाता है बट यार ये mention नहीं है कि कितने output का है ये और उसके नीचे दोस्तो हमें 2 inch का tutor भी लगा हुआ मिल जाता है और नीचे से देख लीजे हमें base reflex system मिल जाता है यानि की hole जहां से air pass होगी दोस्तो इस side पर हमें 8 inch का base level लगा हुआ मिल जाता है बट यार इसका भी power output के बारे में mention नहीं करा है तो अब हम आपको exact में तो नहीं बता पाएंगे बट देखेंगे कि यार base quality कितनी बड़िया हमें मिलती है चले दोस्तो अब मैं आपको back side को पूरे detail में दिखा देता हूँ तो देख लीजे दोस्तो हमें बहुत सारे nobs इस पर मिल जाते हैं treble, bass, eco, mic की volume को adjust करने के लिए ये सारे nobs हमें back side पर मिल जाते हैं दोस्तो two wide वाले mic को भी हम connect कर सकते हैं वाले mic port भी हमें इस पर मिल जाते हैं साथ में दोस्तो जो दूसरा tower speaker है उसको connect करने के लिए भी हमें port इस पर मिल जाता है एंड हमें audio input port भी मिल जाते हैं साथ में FM antenna cable भी हमें मिल जाती है नीचे से देख लीजिए power on off का switch भी हमें मिल जाता है दोस्तो हमें पूरा wooden का cabinet इस पर मिल जाता है सो मेरे हिसाब से बेस quality तो काफी बढ़िया इस tower speaker की हमें मिलेगी और दूसरा tower speaker भी दोस्तो पूरा design में इसी की तरह हमें मिल जाता है मैं आपको दिखा रहा हूँ दोस्तो उस पर भी हमें 8 इंच का base driver लगा हूँ मिलता है 4 इंच का speaker लगा हूँ मिलता है और 2 इंच का tweeter लगा हूँ मिलता है सो आप उसे भी detail पे देख लीजिए चलिए दोस्तो अब अपने tower speaker को power on कर लेते हैं देख लिजे दोस्तों हमने अपने टावर स्पीकर को पावर आउन कर दिया है और सबसे पहले मैं आपको इसकी टॉप वालिम दिखा देता हूँ तो दोस्तों इस पर हमें 30 तक की मेक्स वालिम मिल जाती है चले दोस्तों अब आपको इसका साउंड डेमो दे देते हैं दोस्तों रेडी रहेगा जल्दी इसका डिटेल साउंटाइस वीडियो आ जाएगा और देख लिजे हमने अपना फोन लुटूथ के साथ कनेक कर दिया है प्लीज आप अपने हेडफोन का यूज़ करिए तब ही आपको साउंड कॉलिटी का पता लग पाएगा तो दोस्तों कैसी लगी आपको इस टावर स्पीकर की साउंड कॉलिटी बताएगा मुझे कमेंट बॉक्स में अभी आपको भी उतना अच्छे तरीके से पता नहीं लग पाया गवा कि यार इस मौडल पर एक्चुल में हमें कितना पाउरफुल साउंड आटपुट मिलता है सो तभी दोस्तों मैंने आपसे बोला है कि यार इसका डिटेल साउंड आटएस वीडियो के लिए वेट करिए आपके सारे डाउस के लिए हो जाएंगे क्योंकि दोस्तर अभी हमें भी उतने अच्छे तरीके से पता नहीं लग पाया है हमें इसे थोड़ा डिटेल में टेस्क करना पड़ेगा और उसके बाद ही दोस्तों हम इसका डिटेल साउंड आटएस वीडियो लेकर आप आएंगे बाकी आप मुझे वैसे कमेंट बॉक्स में जरूर से ये बताएगा कियार आपको इसकी बेस ज्यादा बेटर लग रही है या लाओडनेस ज्यादा बेटर लग रही है या क्लेरेटी ज्यादा बेटर लग रही है ये चीज मुझे जरूर से कमेंट करके बताएगा बाकी sound test का वेट करिए जल्दी detail sound test वीडियो इसका आ जाएगा और दोस्तों जो sound test होने वाला है वो काफी detail पे होने वाला है हम outdoor, indoor, bass and carry-o के हर एक चीज का test करके दिखाने वाले हैं आपको और उसमें ही हम आपको अपना full and final answer बता दिंगे आपको इस टावर स्पीकर को पचेस करना चाहिए या नहीं चाहिए सो आप detail sound test वीडियो का वेट जरूर से करेगा आशा करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक करिए शेयर करिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए साथ में बैल आइगन को प्रेस करिए ताकि नए ने वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके और दोस्तों अगर आपको इस टावर स्पीकर की sound को औ और डिटेल में जानना होगा तो जरूर से आप हम इंस्टाग्राम पर फोरो करिए मैं डिस्क्रिप्शन में इस्टाग्राम के आईडि का लिंक दे दूंगा सो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाई